तो आज का अखबार पढ़ा क्या? जी नमस्कार। आज सियासी तपिश बहुत ज्यादा है, लेकिन आप देख रहे होंगे कि आज देहरादून की फिजाओं में धुंध ज्यादा है। अब यह कोहरा सियासी कोहरा भी बन गया है, क्योंकि इन अखबारों की सुर्खियों के भीतर छिपी है एक बड़ी खबर। बड़ी खबर हो सकता है कि आपने भी देखी हो। बड़ी खबर यह कि त्रिवेंद्र सिंह रावत, उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री, चुनाव डोईवाला से नहीं लड़ना चाहते। बाकायदा उन्होंने प्रदेश अध्यक्ष को चिट्ठी भी लिखी है। माफ करिए, प्रदेश अध्यक्ष को नहीं, यही तो खबर है, प्रदेश अध्यक्ष को नहीं, राष्ट्रीय अध्यक्ष को चिट्ठी लिखी है। जब दिल्ली में पैनल बन रहा था, दिल्ली में बैठकों का दौर चल रहा था, दिल्ली में सूची में डोईवाला को लेकर कोई संशय नहीं था, तो फिर ऐसा क्या हुआ कि त्रिवेंद्र सिंह रावत ने एकाएक यह फैसला ले लिया कि वो डोईवाला से चुनाव नहीं लड़ना चाहते। वो डोईवाला सीट जहां से वो लगातार विधायक रहे, लगातार चुनाव जीते, लेकिन आज उसी डोईवाला सीट पर जो बीजेपी की सबसे सेफ सीट मानी जाती है, उससे त्रिवेंद्र सिंह रावत चुनाव लड़ने से मना कर देते हैं। अब सवाल यह कि आखिरकार त्रिवेंद्र सिंह रावत ने चुनाव लड़ने से मना क्यों किया? पहले इन सुर्खियों का मैं जिक्र कर लेता हूं, जहां आज अखबार की सुर्खियों में छिपी वो खबर संकेत दे रही है कि बीजेपी के घर के भीतर कुछ ना कुछ बड़ा जरूर पक रहा है। अब वो बड़ा है क्या, उसका आगे मैं जिक्र करूंगा, लेकिन अखबार बताता है अमर उजाला कि पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत चुनाव नहीं लड़ेंगे। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष नड्डा से चुनाव न लड़ने का अनुरोध किया, बाकायदा पत्र लिया और पत्र लिखकर संदेश दिया कि अब वो चुनाव नहीं लड़ना चाहते, वो चुनाव लड़वाना चाहते हैं। इसके मायने क्या हैं? इसके मायने वाकई में बहुत बड़े छिपे हैं। अब सवाल यहां पर एक और खड़ा होता है। सवाल यह कि अगर त्रिवेंद्र सिंह रावत चुनाव नहीं लड़ना चाहते या नहीं लड़ रहे, तो फिर डोईवाला से बीजेपी का चेहरा कौन होगा? सवाल बड़ा है। चेहरों की मैं सबसे पहले बात करूं तो तमाम दावेदार इस वक्त कतार में खड़े हैं, जैसे कि भाजपा में प्रत्याशी के तौर पर डोईवाला में बृजभूषण गैरोला और खुद पूर्व मुख्यमंत्री के प्रतिनिधि धीरेन्द्र पवार, करण बोरा, सौरभ थपलियाल, ये तमाम ऐसे चेहरे हैं जो इस वक्त इस इंतजार में होंगे कि अब उनका नंबर लग जाए। लेकिन इन अखबारों के भीतर सबसे बड़ा सवाल तो यही कि आखिरकार त्रिवेंद्र सिंह रावत ने मैदान छोड़ा तो छोड़ा क्यों? सबसे सेफ सीट डोईवाला सीट जो बीजेपी अपना गढ़ मानती है। अब वो लिखते हैं कि सीधे तौर पर हैरानी इस बात की है कि जिस वक्त यह तय हो चुका था कि डोईवाला सीट से त्रिवेंद्र सिंह रावत चुनाव लड़ेंगे, तो ऐन वक्त पर त्रिवेंद्र सिंह रावत ने अपनी राय राष्ट्रीय अध्यक्ष को क्यों सौंपी, प्रदेश अध्यक्ष को अवगत क्यों नहीं करवाया, क्यों प्रदेश संगठन को इसके बारे में नहीं जतलाया कि वो चुनाव नहीं लड़ना चाह रहे, चुनाव नहीं लड़ना चाह रहे। ये अपने आप में सवाल है। अगर त्रिवेंद्र सिंह रावत चुनाव नहीं लड़ना चाह रहे और बड़ी जिम्मेदारी का जिक्र कर रहे हैं और कह रहे हैं कि वो चुनाव लड़ना नहीं लड़वाना चाह रहे हैं, तो क्या वो कार्यकारी प्रदेश अध्यक्ष की भूमिका में आना चाहते हैं? ये सवाल क्यों? ये सवाल इसलिए क्योंकि खुद प्रदेश अध्यक्ष मदन कौशिक हरिद्वार सीट से चुनाव लड़ेंगे। ऐसी स्थिति में त्रिवेंद्र सिंह रावत संकेत देना चाह रहे हैं, क्योंकि अब भाजपा ये जानती है कि त्रिवेंद्र सिंह रावत चुनाव जीत भी गए तो वो मुख्यमंत्री के चेहरे तो हो नहीं सकते, और त्रिवेंद्र भी ये बात जानते हैं ना वो मंत्री बनके धामी कैबिनेट का हिस्सा हो सकते हैं, क्योंकि यहां वर्चस्व और व्यक्तित्व की भी लड़ाई है। अब ऐसी स्थिति में त्रिवेंद्र सिंह रावत के पास जो विकल्प बचता है, या तो राष्ट्रीय कार्यकारिणी में जगह या फिर प्रदेश संगठन की महत्वपूर्ण भूमिका, यानी कि प्रदेश अध्यक्ष की भूमिका। क्या त्रिवेंद्र सिंह रावत वही दाव अपना रहे हैं? लेकिन भाजपा अब भंवर में फंस चुकी है, क्योंकि त्रिवेंद्र सिंह रावत ने ऐसे मौके पर आकर डोईवाला से चुनाव ना लड़ने का जिक्र किया है जहां पर पार्टी के सामने दोहरी चुनौती है, संगठन के मनोबल को बचाने की और दूसरी तरफ संकेत ये देने की कि हम साथ साथ हैं। लेकिन क्या त्रिवेंद्र सिंह रावत ने मौके पर चौका मार दिया, या फिर वो इस बात को भांप चुके थे कि इस बार डोईवाला से चुनाव लड़ना और जीतना बेहद मुश्किल है? कोई और विकल्प त्रिवेंद्र सिंह रावत के पास शायद बचा नहीं था। यही कहती हैं अखबारों की सुर्खियां, जिसमें छिपी है असली कहानी। ये थी अखबारों के भीतर छिपी इनसाइड स्टोरी। फिलहाल मुझे और मेरे इस कैमरा सहयोगी सरताज को दीजिए इजाजत। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।